भाई साहब ये वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आपको अपने laptop या pc के अंदर free fire इंस्टॉल करना है या free fire max इंस्टॉल करना है तो कैसे कर सकते हो, वो सब आपको पूरा डिटेल में बताने जा रहा हूं। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की स्टार्ट करते हैं और आपको मैं बता देता हूं किस तरीके से अपने pc या laptop के अंदर free fire max को इंस्टॉल कर सकते हो और साथ साथ में free Fire को। चलो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ भाई साहब, अगर आपको अपनी आईडी के अंदर फ्री में मेंबरशिप लेना है या डायमंड लेना है तो आप बिल्कुल फ्री में ले सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप भाई free Fire के अंदर पैसे नहीं लगाते हो, लेकिन आप फ्री में अगर आपको पैसे मिलेंगे, अगर वो लगाओगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, पहले ही क्लियर कर दूं। मार्केट के अंदर दो ऐप ऐसे हैं जो आपको रियल मनी दे रहा है, जिससे आप अपने आईडी के अंदर मेंबरशिप या डायमंड ले सकते हो या टॉप अप कर सकते हो। भाई सब कुछ होगा पॉसिबल। पहले आप यहाँ पे प्रूफ देख लो, उसके बाद आप ट्रस्ट करना। ये पर्सनली ऐप मैं डेली इस्तेमाल करता हूं, तो आप यहाँ पे पहले प्रूफ देख लो। देखो पहले तो आपको ये बता दूं, अगर आप लोग के पास pc है, मतलब ये कंप्यूटर है, तो आप लोग भाई Free Fire को कैसे इंस्टॉल करना है वो आपको बताने वाला हूं। और अगर आप लोग के पास अगर गेमिंग laptop है तो आप लोग को भाई अपने laptop के अंदर कैसे Free Fire को इंस्टॉल करना है वो बताने वाला हूं। देखो Free Fire या Free Fire Max कोई भी आप इंस्टॉल कर सकते हो। सबसे मेन चीज है, अगर laptop है तो उसके लिए थोड़ा सा अलग सिस्टम है, और अगर आपके पास pc है तो pc के लिए अलग सिस्टम है। और आप लोग बोलोगे यार मेरे पास तो गेमिंग pc नहीं है तो भी चलेगा, और अगर आप बोलोगे यार मेरे पास गेमिंग laptop नहीं है तो भी चलेगा। लेकिन अगर आपके पास laptop है तो laptop के लिए अलग तरीका है और pc के लिए अलग अलग सिस्टम है। तो वो चलो आपको समझा देता हूँ। देखो Free Fire तो यहाँ पे आप लोग ना यार डाउनलोड करके इंस्टॉल करने जाओगे, आप लोग का हो सकता है लैग करे अगर आप लोग का लो एंड pc हो या लो एंड laptop होगा। तो यहाँ पे आप लोग को करना क्या है, अगर आप लोग को लैग नहीं करना है गेम खेलते वक्त तो कुछ चीजों का आपको ध्यान देना पड़ेगा। pc वाले लोग के लिए तो इतनी दिक्कत नहीं, लेकिन laptop वाले लोग को दिक्कत हो सकती है लैग के लिए, क्योंकि भाई laptop में जो होता है वो उतना पावर नहीं होता है जितना पावर आप लोग को pc के अंदर देखने मिलता है। तो इसी के लिए यहाँ पे laptop के लिए मैं थोड़ा जो चीज़ बताऊंगा वो चीज़ ज़रा अच्छे से सुन लेना, समझ लेना, तभी आप लोग को समझ में आएगा कि भाई pc वाले लोग के लिए क्या फ़ायदा होता है और laptop वाले लोग के लिए। अब देखो, अब laptop और pc में भी दो चीज़ होती है। एक तो आपके laptop या pc में कम से कम यार आठ जी बी रैम होना चाहिए। आठ जी बी का रैम अगर है तो भाई आपका अच्छा गेम प्ले चलेगा, नहीं तो कम से कम देखो अगर आप लोग के laptop या pc में चार जी बी रैम है तो आप अपना Free Fire चला सकते हो। देखो कम से कम मिनिमम रिक्वायरमेंट फोर जी बी चाहिए ही चाहिए। अगर उससे कम है आपका रैम, देख लो भाई जाके चेक करना है। अगर आपको चेक नहीं करना आता तो आपको बता देता हूँ। आप लोग को देखो यहाँ स्टार्ट पे आना है और यहाँ पे तो देखो रैम चेक करने के लिए आप लोग देखो यहाँ पे जो आते हो ना सर्च पे या विंडोज़ पे क्लिक करते हो, देखो विंडोज़ पे क्लिक करना है या कीबोर्ड पे जो विंडोज़ का लोगो होता है उस पर क्लिक करोगे तो ये खुल जाएगा। और यहाँ पे आप लोग को नोटपैड सर्च कर लेना है। देखो नोटपैड हर laptop pc के अंदर होता है या तो विंडोज़, देखो यहाँ पे विंडोज़ की बटन पे क्लिक करते ही आप लोग को ना यहाँ पे टाइप करना है are you N run, और जैसे यहाँ पे आप रन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग को ये ऑप्शन आ जाएगा। देखो ये आते ही आप लोग को क्या लिखना है, D X, D for dinosaur, X for xylophone, D I A G. फिर देखो टोटल यहाँ पे आप लोग को पूरा देखने मिल रहा है, क्या देखने मिल रहा है, D X D I A G. देखो बड़े में आप लोग को यहाँ पे लिख के भी बता देता हूँ। देखो D X D I A G, ये रन के अंदर लिख लेना और इसको ओके कर लेना। और ओके करोगे तो यहाँ पे आप लोग के सामने देखो जो भी यस नो आएगा वो कर देना और आप लोग के सामने बता देगा कि यहाँ पे आप लोग का मेमोरी कितना है। देखो मेरे pc के अंदर तो चालीस जी बी रैम है और आप लोग अपना हिसाब से देख लो कि कितना है। ये देखो चालीस, चालीस हज़ार नौ सौ साठ एम बी बता रहा है, मतलब चालीस जी बी रैम है मेरा। और भाई ये रैम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, तो देख लो मिनिमम आप लोग को चार जी बी रैम चाहिए रहेगा। तो ये होने के बाद अब आप लोग को एक और चीज़ बता दूं, यहाँ पे ना भाई आप लोग को जो free Fire इंस्टॉल करना है वो एमुलेटर में इंस्टॉल करना है। देखो आप लोग का अगर रैम कम है तो आप लोग को मैं यहाँ पे तीन एमुलेटर बताता हूँ हाई से लो करके। अगर आप लोग का कॉन्फ़िगरेशन pc या laptop का बहुत अच्छा है तो आप यहाँ पे, यहाँ पे आप लोग को तीन एमुलेटर बता रहा हूँ मैं। यहाँ पे सबसे पहले ब्लू स्टैक, जो कि सबसे हाई एंड, मतलब अगर रैम अच्छा है, आपका जो प्रोसेसर है laptop pc का वो अच्छा है, तो भाई आप ब्लू स्टैक इंस्टॉल कर लो। वो कैसे करना है वो भी बता दूंगा। अगर आप लोग का भाई मीडियम है, ठीक ठाक है भाई कॉन्फ़िगरेशन आप लोग के pc laptop का, तो मेमू एमुलेटर इंस्टॉल करना पड़ेगा। अगर आप लोग का laptop pc का कॉन्फ़िगरेशन अच्छा नहीं है, मतलब कम है, ग्राफिक कार्ड ये सब कुछ भी नहीं है, तो आप लोग भाई नॉक्स प्लेयर इंस्टॉल कर सकते हो। तो देखो यहाँ पे आप लोग को कमेंट के अंदर ना तीनों का लिंक मिल जाएगा। ब्लू स्टैक डाउनलोड करने का लिंक आप लोग को ब्लू, ब्लू स्टैक वाले उस पर क्लिक करना है अगर आप लोग का बहुत अच्छा सिस्टम है। अगर आप लोग का ठीक ठाक है तो मेमू आप लोग इंस्टॉल कर सकते हो, लिंक आप लोग को कमेंट में मिल जाएगा। अगर आप लोग का भाई सिस्टम का जो कॉन्फ़िगरेशन है, रैम कम है, प्रोसेसर अच्छा नहीं है, लैग थोड़ा मोड़ा करता है, तो आप नॉक्स प्लेयर का इस्तेमाल कर सकते हो। ये तीनों का लिंक आप लोगों को कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो जैसे आप कोई भी लिंक पे क्लिक करोगे ब्लू स्टैक, मेमू या नॉक्स प्लेयर पे, तो आप लोग आ जाओगे ये स्पोर्ट्स ऑन एफ आर करके। देखो ये वेबसाइट है जहां से आप लोग को डायरेक्ट डाउनलोड, वो भी, वो भी फास्ट एमबी में डाउनलोड होगा। तो यहाँ पे आप लोग को क्लिक here to verify करके यहाँ पे पूरा डाउनलोड कर लेना है कुछ सेकंड रुक के। तो देखो जैसे नॉक्स प्लेयर डाउनलोड हो जाता है या जो भी आप लोग एमुलेटर डाउनलोड कर रहे हो वो इंस्टॉल आप लोग क्लिक करके कर रहे हो, खाली यस यस करना है, वो हो जाएगा। और यहाँ पे होने के बाद आप लोग को प्ले स्टोर दिखेगा। प्ले स्टोर पे जैसे क्लिक करोगे तो आप लोग का लॉगिन मांगेगा, आप अपना प्ले स्टोर का आईडी पासवर्ड डाल देना और डालते ही यहाँ पे आप लोग का प्ले स्टोर लॉगिन हो जाएगा। और यहाँ पे सिर्फ आपको Free Fire सर्च कर लेना है। देखो यहाँ पे आप लोग को Free Fire सिर्फ सर्च करोगे तो यहाँ पे नॉर्मल आपको Free Fire मैक्स ही दिखेगा, Free Fire नहीं दिखेगा। अगर आप लोग को Free Fire भी रखना है तो भाई यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पे दोनों रखा है, Free Fire मैक्स भी डाउनलोड करके रखा है और Free Fire भी रखा है। अब देखो फ़ायदा यहाँ पे ना भाई दोनों का है, ठीक है। यहाँ पे गेम में यहाँ पे आप लोग को Free Fire के अंदर बरमूडा मैप देखने मिलता है सिर्फ, और इसके अंदर भाई यार नेक्स्ट एरा भी आ जाता है। इसके लिए मैं प्रीफर करता हूँ Free Fire खेलने के लिए, तो यहाँ पे आप लोग Free Fire खेल सकते हो। अब आप बोलोगे Free Fire kaise download kare, तो Free Fire download करने के लिए आप लोग को एक और लिंक मिल जाएगी कमेंट के अंदर Free Fire करके। Free Fire वाले लिंक पे क्लिक करोगे तो आपका Free Fire download स्टार्ट हो जाएगा। स्पोर्ट्स ऑन एफ आर पे ही जाओगे आप, वहीं से डाउनलोड कर लो। और होने के बाद आप उसको तो जैसे ही Free Fire आप लोग का देखो पीसी या laptop के अंदर डाउनलोड हो जाएगा, बस इसको उठा के ऐसा यहाँ पे ड्रैग कर देना है, ठीक है। मतलब जो एमुलेटर है उसको यहाँ पे पकड़ के यहाँ पे छोड़ दोगे तो इंस्टॉल हो जाएगा। देखो मेरा इंस्टॉल इसके लिए मैं छोड़ रहा नहीं हूँ तो वापस रख देता हूँ इसको यहीं पे। तो आपको जैसे यहाँ पे आप छोड़ दोगे तो ये इंस्टॉल हो जाएगा एमुलेटर। देखो कुछ सेकंड रुकना पड़ेगा, डालते ही तुरंत इंस्टॉल नहीं हो जाएगा, दो चार सेकंड लेगा, या हो सकता है आप लोग के जो laptop है पीसी थोड़ा स्लो है, थोड़ा टाइम लेगा, एक से दो मिनट ले सकता है। लेकिन जैसे अंदर छोड़ दोगे, एक दो मिनट रुकोगे तो आप लोग का Free Fire इंस्टॉल हो जाएगा। और भाई इंस्टॉल हो गया। अब यहाँ पे आप लोग का भाई यहाँ पे काम हो गया। Free Fire या Free Fire मैक्स को इंस्टॉल करना है तो वो ईजिली इस तरीके से इंस्टॉल कर सकते हो आप। अब देखो यहाँ पे कभी-कभी Free Fire मैक्स के अंदर ना 64 बिट का भी प्रॉब्लम आता है। देखो ये सब में नहीं आता, किसी किसी में आता है। तो मैंने बोला पहले आपको क्लियर कर दूं कि ये 64 बिट का अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो आप नॉर्मली ना आप Free Fire में खेल सकते हो। देखो Free Fire में क्या होगा मालूम, यहाँ पे Free Fire के अंदर आप लोग को नहीं बोलेगा 64 बिट का। देखो Free Fire मैक्स जो है वो हाई एंड पे बना है 64 बिट के लिए, इसके लिए वहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट होता है एमुलेटर के अंदर, और Free Fire के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है। तो इसके लिए Free Fire आप खेलोगे तो भी भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है, मज़ा ही आएगा। लेकिन Free Fire मैक्स एमुलेटर के अंदर जिसका लो एंड डिवाइस है उसको दिक्कत आ सकती है, गेम बार बार बंद होगा 64 बिट के कारण की वजह से, मतलब आपका 32 बिट है तो देखो यहाँ पे देखो ये आते रहता है एरर थोड़ा, तो ये इसके लिए आप लोग को मैं पहले ही बोला है अगर लो एंड है तो आप लोग का देखो मेरा लो एंड तो नहीं है, लेकिन ये एरर मैं आप लोग के लिए ला के दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने जो सिस्टम रखा है ये इंस्टॉल करके वो लो एंड के लिए रखा है। तो आप लोग को भाई यहाँ पे जो एरर आता है, देखो ज़्यादातर लोग ना लो एंड पीसी या laptop ही लेते हैं जिनका बजट कम होता है। तो इसी के लिए मैं उन लोग के लिए ये खास करके वीडियो बनाया हूँ कि अगर आप लोग को भाई अगर कोई डायरेक्ट बंद हो जाता है Free Fire मैक्स खेलते खेलते तो आप Free Fire इंस्टॉल कर सकते हो, जो मैंने कमेंट के अंदर लिंक दिया है Free Fire करके, ठीक है। वो लिंक पे क्लिक करके आप लोग डाउनलोड कर लो और Free Fire में ये दिक्कत नहीं होगा डायरेक्ट बंद होना या लैग होना। और हाँ लैग हो रहा है तो आप लोग एक काम ये कर सकते हो कि आप लोग सेटिंग में आओ गेम के और यहाँ पे आप लोग का डिस्प्ले होगा। डिस्प्ले को ना भाई मेरा देखो अल्ट्रा हाई हाई ऑन, मतलब मेरा हाई एंड पीसी है तो इसके लिए मैंने अल्ट्रा पे रखा है और मेरा लैग भी नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर मैं गेम वोम खेल दूंगा ना मेरा लैग वैग भी नहीं करेगा क्योंकि मेरा है हाई एंड पीसी। तो अगर आप लोग का लो एंड है तो आप लोग डिस्प्ले पे आना सेटिंग में और यहाँ पे आप लोग स्मूथ कर देना। स्मूथ करके भाई ये सब नॉर्मल कर दो, ऑफ कर दो, ये सब जो भी है। और बस यहाँ पे स्मूथ पे रख के खेलोगे तो भाई मैं गारंटी दे रहा हूँ आप लोग का गेम लैग नहीं होगा। अगर तो भी इशू आ रहा है तो एक सेटिंग और कर लेना। देखो एमुलेटर के अंदर ना सबका थोड़ा सा आगे पीछे सेटिंग है, मैं नॉक्स प्लेयर का बता रहा हूँ। आप सेटिंग पे क्लिक करोगे, देखो नेक्स्ट प्लेयर के यहाँ पे आप लोग को दिखेगा ये कोर, आप लोग को ना लो पे कर देना है, लो वन कोर पे। ये वन कोर पे करने के बाद देखो मेरा हाई पे मैंने रखा है क्योंकि मेरा हाई एंड है, तो आप लोग लो पे कर दोगे तो लो पे होगा क्या, आप लोग का आप लोग का रैम वोम कम रहेगा ना, वो हिसाब से यहाँ पे भाई वो एडजस्ट करेगा, मतलब ज़्यादा रैम नहीं मांगेगा, ज़्यादा मेमोरी नहीं मांगेगा, कम मेमोरी में ये काम चला लेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग लो पे रख दो और यहाँ पे लो पे रखने के बाद यहाँ पे आप लोग जो रिजोल्यूशन है वो रिजोल्यूशन को आप लोग भाई यही रखे रहना, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा बड़ा करना मत, अगर आप ये करोगे तो भाई आप लोग को दिक्कत होगी। चलो आप लोग को बता देता हूँ, यहाँ पे सेव करते ही यहाँ पे रिस्टार्ट मांगेंगे, रिस्टार्ट नाउ पे करोगे तो देखो यहाँ पे, तो देखो जैसे रिस्टार्ट पे क्लिक करा यहाँ पे देखो यहाँ पे आप लोग का इस तरीके से ओपन होने लग गया। देखो मैं यहाँ पे नॉक्स प्लेयर आप लोग के लिए पर्सनली इंस्टॉल करके दिखा रहा हूँ क्योंकि नॉक्स प्लेयर बहुत ही भाई लो एंड में चल जाता है। तो भाई ब्लू स्टैक मेमो पे जाओगे ना भाई हाई एंड है ये, हाई एंड के लिए भाई लैग मारेगा, फिर आप लोग को दिक्कत आएगी गेम खेलने में पीसी के अंदर, laptop के अंदर। देखो कोई और भी दिक्कत आती है ना तो भाई आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ, आपका भाई यहाँ पे बैठा है आप लोग को सॉल्यूशन वीडियो बना के बताने के लिए। तो आप लोग अगर बताओगे ये वीडियो के अंदर कमेंट करके कि भाई क्या प्रॉब्लम आ रही है तो उसके रिलेटेड भी मैं वीडियो बना के आप लोग को सॉल्यूशन बता दूंगा, लेकिन आप लोग कमेंट ज़रूर से करना तो ही मैं आप लोग को सॉल्यूशन दे सकता हूँ, वरना उससे पहले मैं क्या सॉल्यूशन ही दूँ अगर आप लोग कमेंट नहीं करोगे। देखो यहाँ पे आप लोग करोगे क्या, देखो जो मैंने सेटिंग किया है ना वो यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे देख लो भाई मैंने हाई एंड रख दिया है, मतलब लो एंड रखा है ये, और ये जो स्क्रीन है ना रिजोल्यूशन ये हाई एंड का रखा है। तो रिजोल्यूशन मैंने हाई रखा है तो भाई यहाँ पे आप लोग हाई मत रखना, रिजोल्यूशन आप लोग कम ही रखना क्योंकि आप लोग का लो एंड है। अब इसमें ये दिक्कत है, अगर आप लोग अगर आप लोग ने अड़तीस सौ पे रख दिया ना तो भाई यहाँ पे आप लोग को दिक्कत हो सकती है यहाँ पे गेम लैग का, क्योंकि यहाँ पे भाई स्क्रीन का जो रिजोल्यूशन है वो ज़्यादा लेगा। तो इसके लिए मैंने आपको पहले ही क्लियर किया है कि भाई हाई एंड पे मत रखना, जो स्क्रीन रिजोल्यूशन रखा है वो भाई अपने पीसी के हिसाब से मैंने हाई रखा है, इसके लिए मैंने लो पे रखा था। आप लोग कम से कम जो ऐप का रिजोल्यूशन है ना, देखो ये सब थोड़ा सही कर लोगे तो आप लोग का लैग खत्म हो जाएगा। देखो अब ये लो पे करूंगा ना तो यहाँ पे मैं सेटिंग सेव करता हूँ और आपको दिखा देता हूँ इससे फ़ायदा क्या होने वाला है। देखो यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही क्लियर दिख रहा है, देखो जो मैंने किया है ना कुछ ज़्यादा ही क्लियर दिख रहा है। इससे पावर आपका खींचता है, आपके पीसी laptop का जो मदरबोर्ड है, जो रैम है, प्रोसेसर है, वो भाई हीट होने लगता है। तो इसके लिए आप लोग का लैग होता है। तो इसके लिए मैंने बोला है कि आप लोग को यहाँ पे भाई यहाँ पे नहीं, ये ऊपर वाला जो नेक्स्ट नॉक्स वाला सेटिंग है ना उस पर क्लिक करके आप लोग लो वन पे रखना और उसके बाद ये नाइन सिक्सटी पे कर लेना।
और ये करने के बाद आप लोग देखो ये टैबलेट पे रहने देना, कोई दिक्कत नहीं है टैबलेट पे। मोबाइल फ़ोन पे यार क्या है, मोबाइल फ़ोन पे रखो, पीसी में खेलना है तो टैबलेट पे ही रखना पड़ेगा। और यहाँ पे सेव सेटिंग कर दो, और सेव सेटिंग करने के बाद भाई क्या हो गया, ये सही नहीं हुआ क्या। और सेव सेटिंग करने के बाद यहाँ पे भाई रिस्टार्ट होगा। देखो अब देखो जो पहला वाला जो मैंने रखा था ना थ्री एट फोर वाला, ये वाला, ये वाले में भाई क्लियरिटी बहुत ज़बरदस्त थी। अगर मैंने अभी यहाँ पे ये वाला रख दिया है तो देखो क्लियरिटी घट गई है। देखो कितना मेरा जो, जो दिख रहा है ना प्रोफाइल, देख लो ये, ये कितना डल में दिख रहा है। ये देखो ये जो ब्लैक बनी है, देखो कितना यहाँ पे ब्राइटनेस कम हो गई है, मतलब यहाँ पे इसका जो क्लैरिटी है कम कर दिया है। तो इसके लिए मैंने आपको बोला है भाई आपको गेम का मज़ा लेना है तो आप लोग का लो एंड है तो इस पर रखना। अब इसमें क्या होता है भाई, क्लैरिटी जब कम हो जाती है तो भाई यहाँ पे आप लोग का इस रिजोल्यूशन है ना वो भाई कम खाता है। और कम देखो यहाँ पे आपने कम का रखा है तो कम खाएगा, अब यहाँ पे ज़्यादा का रखा है तो ज़्यादा खाएगा। अब वो आपको दिखाने के लिए तो यहाँ पे आप लोग का भाई, और हाँ भाई साहब यहाँ पे आपको बता दूं मैं डेली संडे को, मतलब डेली नहीं हर वीक संडे को मैं लाइव गिव अवे करता हूँ, जिनको वो जो भी मेरे ग्रुप में आते हैं बंदे उनको मैं गूगल पे का रिडीम कोड देता हूँ। अपने एम आर के लाइव चैनल पे देख सकते हो मैंने ये संडे को गिव अवे किया था। यहाँ पे आप लोग को एज अ प्रूफ दिखा भी देता हूँ यहाँ पे।
सेंड कर दिया है आपका रेडीम कोड कॉपी करो और रेडीम करके मुझे बताओ रेडीम हुआ कि नहीं।
हाँ भाई करता हूँ रुको भाई थोड़ा रुको।
ओके ओके जल्दी करो। कमेंट और वहीं पे आप लोग को टीम कोड देखने मिलेगा और वही टीम कोड लेके आप मेरे क्वेश्चन में लिंक देखने मिल वहीं पे आप हर में सीट ले लो।
थोड़ा सा यहाँ पे मैं और स्किप कर देता हूँ।
हाँ।
नेक्स्ट ओके नेक्स्ट प्लेयर को आने दो। मिस्टर किलर, तो मिस्टर किलर आवाज़ आ रही है?
देखो यहाँ पे नेक्स्ट जितने भी प्लेयर आते हैं ना भाई टीम कोड के थ्रू ही आ रहे हैं, और यहाँ पे जो भी आता है उनको मैं रिडीम कोड दे के उनसे कंफर्मेशन लेता हूँ, उसके बाद ग्रुप एग्जिट करता हूँ।
चलो बढ़िया है। चलो यहाँ पे मैंने ठीक है बार सब उस पर को टीम से दे रहा हूँ भाई, टीम कोड डाल के चलो ना को टीम बार बार दो और स्मार्ट बन सब चैनल पे को अभी टीम दिया है यहाँ पे भाई अभी आवाज़
देखो वीडियो है आप लोग को एम आर के लाइव पे देखने मिल जाएगी, जाके देख लो। और यहाँ पे इसी तरीके से आप लोग भी आ सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पे अभी मैं फिर से टीम कोड दिया है मैंने, और यहाँ पे फिर से एक बंदा है। इसी तरीके से अगर आपको भी यहाँ पे मेरे ग्रुप में या टीम कोड गिव अवे में आके भाई यहाँ पे रेडीम कोड लेना है तो आप लोग मेरा M R K live channel follow कर लो, मतलब सब्सक्राइब करके बेल
टाइम नया देना टू थ्री हो जाएगा। लो फॉलो कर नाश भाई देखो यार ये
हाँ भाई।
नोटिफिकेशन को ऑल पे कर लो। और साथ ही साथ में मेरा व्हाट्सअप चैनल का लिंक है, आपको मैंने कमेंट में भी लिंक दिया है व्हाट्सअप
भाई देने नया टीम और का सब।
मैं अभी
तो चलो अपने तो क्या बुलाते सब।
का, उस पर क्लिक करके मेरा आपको मैंने कमेंट में व्हाट्सअप का लिंक दिया, उस पर क्लिक करके भाई इस पर क्लिक करके ये लिंक पे आप लोग मेरा व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन कर लो। वहीं पे आप लोग को टीम कोड गिव अवे का अपडेट दिया जाएगा, और जो भी अपडेट आता है, जो भी free Fire में जो भी अपकमिंग चीज़ है या इवेंट है वो आपको मैं बताते रहता हूँ अपने व्हाट्सअप चैनल पे। तो जाओ फॉलो कर लो और एम आर के लाइव चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। जो रैम है, प्रोसेसर है, वो पावर ज़्यादा लेगा आपको अच्छा से अच्छा दिखाने के लिए, तो इसके लिए जब ज़्यादा पावर लेगा तो गर्म हो जाता है, लैग करता है। जब लो रखोगे भले से आपको थोड़ा सा गंदा दिखेगा लेकिन गेम का मज़ा अच्छा आएगा, ठीक है। तो भाई अगर आपको गेम का मज़ा लेना है तो इसको लो पे रखो, ये जो है ना इसको टैबलेट पे रखो, मोबाइल फ़ोन पे क्या रखोगे यार, मोबाइल फ़ोन पे तो और गंदा हो जाएगा। देखो और कम करना चाहते हो, बहुत ही ज़्यादा लैग मार रहा है तो और अच्छे से स्टेबिलिटी रखना है तो भाई मोबाइल फ़ोन पे आ जाओ। और सबसे लो ये वाला है, अब इस पर भी सेव करूँगा ना तो भाई और गंदा हो जाएगा, देखो और डल हो जाएगा। अभी यहाँ पे रीस्टार्ट हो रहा है, अभी आप लोग के सामने देखो, ये देखो स्क्रीन तो कुछ इस टाइप की दिखेगी आप लोग को, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन भाई इतने बड़ी स्क्रीन में नहीं खेलोगे आप, पूरे फुल स्क्रीन में खेलोगे, लेकिन जो रिजोल्यूशन है, जो डलनेस है वो ज़्यादा हो जाएगा। अभी देखो free Fire कहाँ गया अपना, ये रहा free Fire, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको ओपन कर लिया, अब इसको फुल स्क्रीन कर लेते हैं हम यहाँ से। अब देखो भाई यहाँ पे और डल हो जाएगा, पहले तो डल था ही डा, क्योंकि हमको यहाँ पे क्या करना है, अपना जो गेम है उसको लैग नहीं करवाना है। तो अब लैग नहीं करवाने के लिए यहाँ पे जितना ज़्यादा कम पिक्सल लोगे उतना कम पावर लेगा आपका laptop pc और उतना अच्छा आपका गेम चलेगा और लैग नहीं खाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देख लो, यहाँ पे थोड़ा ब्राइटनेस और ये जो क्लैरिटी है वो कम हो गया है, मतलब एकदम अजीब लग रहा है, एकदम पुराना पुराना जैसा। अभी देखो यहाँ पे मेरा जो बनी था, बनी बंडल, वो तो भाई पहले ही अच्छा नहीं दिख रहा था इससे पहले वाले में, और अभी तो और अच्छा नहीं दिखे। देखो भाई यहाँ पे बनी बंडल और गंदा लग रहा है, देख लो यहाँ पे क्लैरिटी है ही नहीं। यहाँ पे भाई थोड़ा सा यहाँ पे टाइम ले रहा है, देखो और सब कुछ गंदा लग रहा है। अभी यहाँ पे आप लोग के सामने देखो, अब इतना इससे लो तो नहीं जा सकते आप, अगर अब इससे लो जाओगे ना भाई तो यहाँ पे आप क्या ही गेम खेलोगे यार फिर। तो इसके लिए मैंने आपको बोला है, अगर आप लोग को भाई अगर लैग नहीं करना है, लैग कर रहा है, अगर लैग फ्री करना है आप लोग का laptop या pc, तो आप लोग भाई यहाँ पे ये इसको टेस्ट आउट कर सकते हो, टाइम टू टाइम यहाँ पे इसको छोटा कर सकते हो, कम ज़्यादा कर सकते हो। तो यहाँ पे भाई साहब मैं तो यहाँ पे वाइड स्क्रीन रख लेता हूँ और यहाँ पे अपना जो है वो फुल टू यहाँ पे बत्तीस सौ पे कर लेते हैं। और ऐसे बत्तीस सौ इससे ज़्यादा तो यहाँ पे था यार, अड़तीस सौ पे मैंने रख के खेला था, तो यहाँ पे अड़तीस सौ पे रखता हूँ। अब देखना यहाँ पे क्लियरिटी देखो, अब यहाँ पे मैं इसको सही करूँगा और इसका पावर और बढ़ा देता हूँ। अब देखना यहाँ पे जो क्लैरिटी है बनी बंडल का या मेरा अवतार का भी देखना बढ़ जाएगा। अब मैं सेव करता हूँ, अभी आप खुद ही देख लो यार, यहाँ पे आपको करने की ज़रूरत नहीं, पहले आप टेस्ट आउट कर लो यहीं पे मेरे वीडियो के अंदर देख लो, उसके बाद आप अपने pc या laptop में ये चीज़ कर सकते हो। देखो यार वीडियो तो लंबी है, लेकिन भाई आप लोग को बहुत बेनिफिट देगा, जिससे आप लोग को जो गेम लैग कर रहा है Free Fire वो लैग नहीं करेगा। देखो अब क्लैरिटी देखो, यहाँ पे क्लैरिटी यहाँ पे खुद ही दिखने में मिल रही है, इतनी ज़बरदस्त है। अब अंदर जाऊँगा तो और क्लैरिटी देखने मिलेगा। देखो मैंने यहाँ पे साइज़ उसको कुछ ऊपर नीचे नहीं किया है, एकदम सब सेम जो आप लोग के सामने मैं कर रहा हूँ वो आप लोग के सामने ही दिख रहा है आप लोग को। तो यहाँ पे देखो गेम स्टार्ट हो रहा है और स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे क्लैरिटी, अब देखो यार Free Fire का लोगो भी अच्छे से दिख रहा है, पहले तो एकदम डल दिख रहा था लोगो, अब यहाँ पे देखो यहाँ पे फटाफट, अब यहाँ पे फटाफट यहाँ पे पूरा लोड हो चुका है और यहाँ पे ओके। और इसी के साथ यहाँ पे अभी देखना भाई, अब बनी बंडल का और मेरा अवतार का लोगो देखना भाई। देखो भाई यहाँ पे भाई ये बैनर का लोगो ही, यहाँ पे भाई बैनर ही इतना क्लियर, यहाँ पे बैनर इतना क्लियर दिख रहा है तो भाई और क्या अच्छा। देखो यहाँ पे अब बनी बंडल देखो कितना क्लियर दिख रहा है और मेरा अवतार देख लो कितना क्लियर दिख रहा है, तो दिख रहा है ना। तो भाई ये सेटिंग करने से ना आपका थोड़ा सा जो सिस्टम है वो ख़राब तो हो, मतलब लुक तो ख़राब होगा, थोड़ा सा डल दिखेगा, लेकिन आपका गेम लैग नहीं करेगा। तो बस यही था, मैंने पूरा डिटेल में बताया कि कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे अगर लैग कर रहा है उसको कैसे सही करना है। तो अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करना। अगर कुछ का और प्रॉब्लम आ रहा, कुछ और दिक्कत है गेम के अंदर या भाई एमुलेटर को लेके, तो कमेंट करो, उसके रिलेटेड मैं वीडियो बना के आपको बता दूंगा। जाने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब याद से कर देना।